दोस्तों हम ऐसे देश में रहते हैं जहां धरम के नाम पर राजनिती होती है देश के फोजियों को मार कर, दो गुटों को लड़ा कर, लोकल छोटे मोटे संग्टनों को थोड़े बहुत पेसे और पावर का लालस देकर दंगे करवाये जाती है देश के किसानों से उनका हक छेना जाता है, सिरी राम जैसे सुद्ध सब्द को किसी को मारने से पहले बोला जाता है देश के पुराने गड़े वे मुर्दों को उखड़ा जाता है, आरेसस जैसे संक्टनों को एक सांती का परतीग मना जाता है युवाओं के मन में रोजगार और मिलनसार जैसी भावनाओं के परे उनके मन में हिंदू बना मुस्लिम जैसी भावनाओं को ज़्यादा प्रेणा दी जाती है जो देश में समझदारी से रोजगार देने देश में एक्ता बनाए रखने सिर्फ अपने किये हुए कारियों पर राजनेती करते हैं उनको हमारे देश में बेवकूप समझा जाता है मैं बात कर रहा हूँ मोदी और राहूल गंदी की इस बात में कोई सक नहीं है कि कौन कैसा है देश के किसानों को 2021 में लगबग एक साल और चार महीने तक उनकी बातों को नहीं सुना गया मोदी इस बात पर कोई जवाब नहीं देना चाते कि मनिपूर में क्या हो रहा है हरियाना नूह में वोई हिंसा का कौन जिमेदार है ये निश्चिती आप जानते हैं कि मोदी चाहें तो इन सब को आसानी से रोख सकते हैं चलिए मैं आपको पारलियामेंट का एक वीडियो दिखाता हूँ अब पुरे देश में करोशीन भेग रहे हो पुरे देश में आप पर देश में जलाइए लंका अनमाने नहीं जलाई उनके गमंगें जलाई और ये बिल्गुर सच है आप देखे जनता जनार्दंभी वर्मा रांगे रूगी है इस वीडियो में साप दिखता है कि मोदी उस गल्फरेंड की तरह हैं जो आपको अंत में ये दिखाना चाहती है कि आप गलत है उसको इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि यहां बहस किस बात की हो रही है उसको बस कैसे भी करके आपको निचा दिखाना है रहूल गांदी इसमें फेक्चुल बात कर रहे हैं लेकिन मोदी जी को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता इस बात से किसी को कुछ लेना देना नहीं है कि आप कहां से आए हैं आप बस देश को अच्छे से चलाईए और देश में सांती बनाए रखें बाकी नायक मोवी के अमरिस पूरी जी की कोपी करना बंद कीजिए